आरकम मैं आप सभी का मैं रजय से अभिनंदन करता हूँ, इस पुन्य अवसर पर मैं सभी देशवासियों को भी अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ स्री अर्विन्दो का एक सो पचासवा जन्म वर्ष पूरे देश के लिए एक अइतिहासिक अउसर है उनकी प्रेरणाओं को, उनकी विचारों को हमारी नई पीड़ी तक पहुचाने के लिए देश ने इस पूरे साल को विशेश रुप से मनाने का संकल्प लिया था इसके लिए एक विशेश उच्चस्तरिय कमेटी की गठन की गई थी संस्कृति मंत्राले के नेत्रुत्व में तमाम अलगलग कारकम भी हो रहे हैं इसी क्रम में पुड़ी चेरी की धर्ती पर जो की महर्ची की अपनी तपोस्तली भी रही है आज राष्ट उन्हें एक और कृतग्य सद्धांजली दे रहा है आज स्री अर्मिंदो के उपर एक स्मृति कौइन और पोस्तल स्टैम भी रिलीज किया गया है मुझे विश्वास है कि स्री अर्मिंदो का जीवन और उनकी सिक्षाओं से प्रेणा लेते हुए राष्ट के ये प्रयास हमारे संकल्पों को एक नई उर्जा देंगे नई ताकत देंगे साथियों इतिहास में कई बार एक ही कालगण में कई अधुद घटनाएं एक साथ होती हैं लेकिन आम तोर पर उन्हें केवल एक संयोग मान लिया जाता है मैं मानता हूँ जब इस तरह के संयोग बनते हैं तो उनके पीछे कोई ने कोई योग शक्ति काम करती है योग शक्ति यानि एक सामुहिक शक्ति सबको जोडने वाली शक्ति आप देखिए भारत के इतिहास में ऐसे अनेक महपुरुष हुए हैं जिनों ने आजादी का भाव भी सतक्ति किया है और आत्मा को भी पुनर्जिवन दिया इन्वे से तीन स्वी अर्विंदो, स्वामी विवेकानन और मात्मा गांदी ऐसे महापुरुष हैं जिनके जीवन की सबसे महत्वपुन घटनाएं एक ही समय में घटी इन घटनाओं से इन महापुरुषों का जीवन भी बढ़ला और राष्ट जीवन में भी बड़े परिवर्तन आये 1893 में 14 वर्ष बाद श्री अर्विंदो इंग्लेंड से भारत लोटे 1893 में ही स्वामी विवेकानन विश्व धर्ब संसद में अपने विख्याद भासन के लिए अमेरिका गए और इसी साल गांदी जी दक्षिण आफ्रिका गए जहां से उनकी मात्मा गांदी बनने की आत्रा शुरू हुई और आगे चल कर देश को आज़ादी महानयक मिला भाई और भैनों आज एक बार फिर हमारा भारत एक साथ ऐसे ही अन्यकों संयोगों का साक्षी बन रहा है आज जब देश ने अपनी आज़ादी के पचतर वर्ष पूरे किये हैं अमरत काल की हमारी यात्रा शुरू हो रही है उसी समय हम स्री अर्बिंदो की एक सो पचासवी जैंती मना रहे हैं इसी कालखण में हम देता जी सुभास्ते दर भोज की एक सो पचीसवी जन्म जैंती जैसे अवसरों के साक्षी भी बने हैं जब प्रेरा और कर्तव्या मोटिवेशन और एक्षन एक साथ मिल जाते हैं तो असंभाव लक्ष भी अवस्चंभावी हो जाता है आज हादी के अमरत काल में आज देश की सफलताएं देश की उपलब्दियां और सबका प्रयास का संकल्प इस बात का प्रमाण है साथियों श्री अर्विंदो का जीवन एक भारत स्विष्ट भारत का प्रतिवीम है उनका जन्म बंगाल में हुआ था लेकिन वो बंगाली, गुजराती, मराटी, हिंदी और संस्क्रित समेत कई भार्षाओं के जानकार थे, उनका जन्म भले ही बंगाल में हुआ था लेकिन उपना ज्यादा तर जीवन उन्होंने गुजरात और पुड़ीचेरी में बिताया वे जहां भी गए, वहां अपने व्यक्तित्व की गहरी चाप छोड़ी आज आप देश के किसी भी हिस्से में जाएंगे महर्ष्वी अर्विंदों के आश्रम, उनके अन्युआई, उनके प्रसंसक, हर जगा मिलेंगे उन्होंने हमें दिखाया कि जब हम हमारी संस्क्रित को जान लेते हैं जीने लगते हैं तो हमारी विविदता हमारे जीवन का सहज उत्सव बन जाती है साथियों, ये आजहादी के अमरितकान के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है एक भारत, स्रेष्ट भारत का इससे उत्तम प्रोथसान क्या हो सकता है? कुछ दिनों पहले ही मैं काशी गया था वहां काशी तमिल संगमम कारकम का हिस्सा बनने का आउसर मिला ये अद्बूत आयोजन है भारत कैसे अपनी परंपरा और संस्कृति के माध्यम से कैसे अटूट है, अटल है ये हमें उस अउत्सव उत्सव में देखने को मिला आज का युवा क्या सोचता है ये काशी तमिल संगमम में देखने को मिला आज पूरे देश का युवा भाषा बुशा के आधार पर बेद करने वाली राजनिती को पीछे छोड़कर एक भारत स्रेष्ट भारत की राष्ट निती से प्रेरित है आज जब हम स्री अर्विंदो को याद कर रहे हैं आजादी का अमरत महोसों मना रहे हैं तब हमें काशी तमिल संगमम की भावना का विस्तार करना होगा साथियों महर्ची अर्विंदो के जीवन को अगर हम करीब से देखेंगे तो उसमें हमें भारत की आत्मा और भारत की विकास यात्रा के मौलिक दर्शन होते हैं अर्विंदो ऐसे व्यक्तित्व थे जिनके जीवन में आदुनिक शोध भी था राजनेति प्रतिरोध भी था और ब्रह्मबोध भी था उनकी पड़ाई लिखाई इंग्लेंड की बहतर से बहतर सांस्थानों में हुई उन्हें उस दोर का सबसे आधुनिक माहुल मिला था ग्लोबल एक्स्पोजर मिला था उन्होंने खुद भी आधुनिकता को उतने ही खुले मन से अंगिकार किया लेकिन वही अर्विंदो देश लोट कर आते हैं तो अंग्रेजी हुकुमत के प्रतिरोध के नायक बन जाते हैं उन्होंने देश की आजहादी के लिए स्वाधिंता संग्राम में बढ़ चटकर हिस्सा लिया वे उन सुरुवाती स्वतंत्रता सेनानियों में से थे जिन्होंने खुल कर पूर्ण स्वराज की बात की कॉंग्रेज की अंग्रेज परस्तनीतियों की खुल कर अलोच ना की उन्होंने कहा था अगर हम अपने राष्ट का पुननिर्मान चाहते हैं तो हमें रोते हुए बच्चे की तरह ब्रिटिस पार्लमेंट के आगे गिरगिनाना बंद करना होगा बंगाल विभाजन के समय अर्बिंदोनी वाओं को रिकूट किया और नारा दिया नो कम्प्रमाइज कोई समझोता नहीं उन्होंने भवाणी मंदिर नाम से पैंप्लेट छपवाए निराशां से घीरे लोगों को सांस्कृतिक राष्ट के दर्शन करवाए आइसी वैचारिक स्पस्थता आइसी सांस्कृतिक दर्टा और ये राष्ट भक्ति इसलिए उस दोर के महान स्वतंत्र सेनानी स्री अर्विंदो को अपना प्रेण सोत्व मांते थे नेता जी सुभाज जैसे क्रांतिकारी उन्हें अपने संकल्पों की प्रेणा मांते थे वही दूसरी ओर जब आप उनके जीवन की बौदिक और अध्यात्मिक गहराई को देखेंगे तो आपको उतनाही गंबीर और मनस्वी रुष्वी नजर आएंगे वे आत्मा और प्रत्मात्मा जैसे गहरे विश्व पर प्रवचन करते थे ब्रह्म तत्व और उपनिश्दों की व्याख्या करते थे उन्हेंने जीव और इश्च के दर्शन में समासेवा का सुत्र जुड़ा है नर से लेकर नारायन तक की यात्रा कैसे की जा सकती है ये आप श्री अर्विंदों के शब्दों से बड़ी सहच्छा से सिख सकते हैं यही तो भारत का संपूर्ण चरित है जिसमें अर्थ और काम का भौतिक सामर्थ भी है जिसमें धर्व यानि कर्तव का अध्वुद समर्पड भी है और मोक्ष यानिया ध्यत्म का ब्रम्ब बोध भी है इसलिए आज अम्रित काल में जब देश एक बार फिर अपने पुनर निर्मान के लिए आगे बढ़ रहा है तो यही समगरता हमारे पंच प्राणों में जलकती है आज हम एक विक्सित भारत बनाने के लिए सभी आधुनिक विचारों को बेस प्रक्टिसीज को स्विकार और अंगिकार कर रहे हैं हम बिना किसी समझोते के बिना किसी दैन्य भाव के इंडिया फर्स के मंत्र को सामने रखकर काम कर रहे हैं और साथ ही आज हम हमारी विरासत को हमारी पहचान को भी उतने ही गर्वसे दुनिया के सामने रख रहे हैं भाई और बहनों महर्ची अर्विंदों का जीवन हमें भारत की एक और ताकत का बहुत कराता है देश की ये ताकत आज़ादी का ये प्राण और वही गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ती महर्ची अर्विंदों के पिता शुरुवात में अंग्रेजी प्रवा में उन्हें भारत और भारत के संस्कृति से पूरी तरह दूर रखना चाहते थे वे भारत से हजारों मेल दूर अंग्रेजी माहोल में देश से पुरी तरह से कटे रहे लेकिन जब वो भारत लोटे जब वो जेल में गीता के संपर्ग में आए तो बही अर्विंदो भारतिय संस्कृति की सबसे बुलंद आवाज बन कर निकले उन्होंने सास्त्रों का अध्यन किया रामायन, महाभारत और उपनिश्रदों से लेकर कालिदास, भवूती और भरतुहरी तक के ग्रंतों को ट्रांस्लेट किया जिन अर्विंदो को खुदी वावस्ता में भारतियत्यां से दुर रखा गया था लोग अब उनके विचारों में भारत को देखने लगे, यही भारत और भारतियता के असली ताकत है उसे कोई कितना भी मिटाने की कोशिश क्यों न कर ले? उसे हमारे भीतर से निकालने की कोशिश क्यों न कर सक ले? भारत वे अमर वीज वीज है जो विप्रित से विप्रित परिस्तित्यों में थोड़ा दब सकता है थोड़ा मुर जा सकता है लेकिन वो मर नहीं सकता वो अजे है अजरा अमर है क्योंकि भारत मानव सब्वेता का सबसे परिस्कृत विचार है मानवता का सबसे स्वाभाविक स्वर है यह महरची अर्मंदियों के समय में भी अमर था और यहाज भी आज़िक अमर्त काल में भी अमर है आज भारत का युवाआ अपने सांसकृतिक स्वाभीबान के साथ भारत की जैगोश कर रहा है दुनिया में आज बीशन चुनोतिया है इन चुनोतियों में सवाधान में भारत की भूमी का महत्वपून है, इसलिए महर्चे अर्विंदों से प्रिणा ले कर हमें कुद को तयार कर रहा है, सब का प्रयाद से विश्चित भारत का निर्मान कर रहा है, एक बार फिर महर्चे अर्विंदों को नमन करते हुए आप सभी का रुदय से बहुत बहुत धन्यवाद